Hello dear children, this is Satish Goyal, lecturer in physics. आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे लेसन थर्टीन, हम बीमार क्यों होते हैं, नाइन्थ क्लास साइंस से। इसमें हम एक एक नंबर के सारे छोटे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जिसमें Fill in the blanks और Multiple Choice Questions होंगे। बच्चों, आपको बता दें कि ये एक वीडियो सीरीज़ है। इस वीडियो सीरीज़ के अंदर हम पहले ही तीन पार्ट इसके डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने अब तक वो वीडियोस नहीं देखी हैं then आप प्लीज़ मेरे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाइए, वहाँ पर आपको सारी वीडियोस अवेलेबल हो जाएंगी। इस वीडियो के लास्ट में भी आपको उस प्लेलिस्ट का और इससे अगली वीडियो का लिंक भी आपको अवेलेबल हो जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। ये वीडियो का चौथा पार्ट है। चलिए स्टार्ट करते हैं fourth part, question number thirty first से। पीलिया को फैलने से रोकने के लिए क्या क्या उपाय करने चाहिए? पीलिया एक बहुत ही खतरनाक बीमारी है, इसको रोकने के लिए हमें क्या क्या करने चाहिए? रोगी के वस्त्र, बर्तन, बिछौने आदि के संपर्क में रहने वाले व्यक्ति का समय समय पर अपने हाथ अच्छी तरह से साबुन से धोते रहने चाहिए। प्रशासन द्वारा क्लोरीनीकृत तथा ओजोन उपचारित जल की सप्लाई करवाना, हेपेटाइटिस बी के टीके मुफ्त उपलब्ध करवाना, उपरोक्त सभी। बच्चों, जब पीलिया होता है तो पीलिया के समय ये सभी चीज़ें करनी ज़रूरी होती हैं। क्या ये सभी उपाय हैं जो हमें अपनाने चाहिए होते हैं? तो उत्तर में हमारा क्या आता है? उपरोक्त सभी। जी हाँ, सही है। अगले प्रश्न की ओर, हैजा को फैलने से रोकने के लिए हमें क्या क्या उपाय अपनाने चाहिए, क्या क्या तरीके अपनाने चाहिए जब हैजा हो जाता है? हैजे के टीके द्वारा प्रतिरक्षीकरण, उबले हुए पानी व पका हुआ भोजन लेना तथा जीवन रक्षक का घोल अविलंब लेते रहना, व्यक्तिगत तथा सामाजिक स्वच्छता पर विशेष ध्यान देना, उपरोक्त सभी। बच्चों, जब हैजा हो जाता है तो ये तीनों पॉइंट ही बहुत ही ज़रूरी होते हैं जो हमें ध्यान में रखने होते हैं, जिनको हमें अपनाना होता है। तो उसका उत्तर है उपरोक्त सभी। ये जो दो बीमारियां भी हमने की हैं, इनमें हमें फैलने के समय में क्या क्या ध्यान रखना चाहिए उनके बारे में हमने डिस्कशन की है। तैंतीसवां क्वेश्चन, एक बच्चा अपनी बीमारी के बारे में नहीं बता पा रहा है, हम कैसे पता करेंगे कि बच्चा बीमार है? यदि वह अधिक तेज़ी से रो रहा है या सुस्त है या खेल ना पा रहा हो, यदि वह अच्छी तरह से दूध ना पी पा रहा हो, सांस ठीक से ना चल पा रही हो, यदि उसका शरीर तप रहा हो या उसे पतले दस्त लगे हुए हों, उपरोक्त सभी। बच्चों, इस वीडियो सीरीज़ के अंदर जितने भी प्रश्न लिए गए हैं आपकी NCERT बुक से लिए गए हैं। इस तरह से प्रश्न लिए गए हैं ताकि आपके अभ्यास के प्रश्नों की भी तैयारी हो जाए और जो भी उसका उत्तर है लगभग इस तरह से तैयार किया गया है कि आपको छोटा उत्तर लगे और आसान लगे समझने में भी और याद करने में भी। तो ध्यान दीजिए, इसका उत्तर क्या आएगा?
उपरोक्त सभी। जब बच्चा बीमार है लेकिन वो बता नहीं पा रहा है तब हम ये चीज़ें पॉइंट्स देखेंगे और बता देंगे कि बच्चा बीमार है या नहीं है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर। चौंतीसवां प्रश्न, एक बच्चा अपनी बीमारी के बारे में नहीं बता पा रहा है, हम कैसे पता करेंगे कि उसे बीमारी कौन सी है? पिछले प्रश्न में क्या था, हमें ये पता करना था कि वो बीमार है या नहीं है। इस प्रश्न में हमें ये बताना है कि उसे कौन सी बीमारी है। यदि बच्चा बार बार पतले दस्त या उल्टी कर रहा है तो उसे डायरिया होगा, संभावना है कि उसे डायरिया होगा। यदि बुखार के साथ साथ सांस तेज चल रही है तो उसे निमोनिया होगा। यदि बच्चे की आंखें दसी हुई, पेशियों में ऐंठन, भार में कमी तथा पानी जैसे पतले दस्त हों तो उसे हैजा हो सकता है। उपरोक्त सभी। यानी कि ये तीनों तरीके हैं, उससे हम आसानी से पता लगा सकते हैं कि बच्चा बीमार है और उसे कौन सी बीमारी है। इसके अलावा भी और तरीके हो सकते हैं, लेकिन जैसे प्रश्न पूछा गया, प्रश्न के अनुसार हमें ये तीन ऑप्शन दी हुई हैं तो तीनों के तीनों ठीक हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर। पैंतीसवां प्रश्न, यदि आप किसी संक्रामक रोग के टीके की खोज कर सकते हैं तो आप किसको चुनते हैं? स्वयं को। अरे मैंने संक्रामक रोग का टीका बनाया है तो सबसे पहले मैं अपने ही लगा के देखूंगा, है ना। अपने क्षेत्र में फैले एक सामान्य रोग को, किसी वी आई पी व्यक्ति को, उपरोक्त में से कोई नहीं। बच्चों मान लीजिए आप बहुत पढ़ लिख कर एक अच्छे डॉक्टर बन जाते हैं, एक साइंटिस्ट बन जाते हैं और आपको मौका मिलता है किसी रिसर्च इंस्टीट्यूट में काम करने का, या अपने क्लिनिक में ही काम करते करते आप एक किसी एक संक्रामक रोग के टीके की खोज कर देते हैं, तब आप उस टीके का जो प्रयोग है वो किस पे करेंगे? प्रयोग का मतलब है कि वो उसका सफल परीक्षण हो चुका है, उसके बाद उसका जो उपयोग है, उसका जो फ़ायदा है किसको देंगे? क्या सिर्फ समय को ठीक करने के लिए लगाएंगे, या अपने क्षेत्र में फैले किसी सामान्य रोग को ठीक करने में लगाएंगे, या किसी बड़े वी आई पी बंदे को लगाएंगे, या फिर किसी को नहीं लगाएंगे? देखिए बच्चों, जब आप सिर्फ स्वयं को ठीक करने की कोशिश करेंगे तो स्वयं को ठीक करते हुए सिर्फ आप खुद ही ठीक होंगे, लेकिन अब जब मार्केट में जाएंगे तब क्या होगा? तब फिर आपको वो बीमारी लग जाएगी अगर बाहर वाले लोगों को फैली हुई है। अगर दुनिया के अंदर जो आपके क्षेत्र में जो कोई रोग फैला हुआ है तो उस रोग को ठीक करने में लगाएंगे, तब वो सारे लोग ठीक होंगे, तभी आप भी स्वस्थ रह पाएंगे। किसी व्यक्ति को एक को लगा देंगे उससे क्या फ़ायदा, तब सिर्फ एक जो वी आई पी बंदा ठीक होकर क्या करेगा? ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा, अपने क्षेत्र में फैले हुए एक सामान्य रोग को ठीक करने में हम उस टीके का उपयोग करेंगे। छत्तीसवां क्वेश्चन, बी सी जी के टीके का प्रयोग डैश के निरोध के लिए किया जाता है। बी सी जी का टीका निमोनिया के लिए, ट्यूबरक्यूलोसिस के लिए, पोलियो के लिए, अमीबियासिस के लिए।
ट्यूबरक्यूलोसिस के लिए। बी सी जी का टीका ट्यूबरक्यूलोसिस, याद रखिएगा। सैंतीसवां प्रश्न, एड्स प्राय इसके द्वारा उत्पन्न होता है? मैथुन द्वारा, रक्त आधान द्वारा, प्लेसेंटिया आधान द्वारा, उपरोक्त सभी। तीनों तरीकों से क्या है, एड्स फैलता है। ठीक है, उपरोक्त सभी। अठतीसवां प्रश्न, कॉलरा इसके कारण होता है। बच्चों, हम इस वीडियो सीरीज़ के अंदर बहुत से प्रश्न डिस्कस करते हैं। अगर कहीं भी भी आपको किसी भी प्रश्न के हल में कोई समस्या आ रही हो, कोई भी प्रॉब्लम हो रही हो, then आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं, अपनी क्वेश्चन जो है वो पूछ सकते हैं। जब भी हम उस कमेंट को देखेंगे, यथासंभव हम उस क्वेश्चन को हल करने का प्रयास करेंगे। चलिए क्वेश्चन की ओर। अठतीसवां क्वेश्चन, कॉलरा इसके कारण होता है। कॉलरा एक बीमारी है जो प्रोटोजोआ के कारण होता है, फंगस के कारण होता है, वायरस के कारण होता है या बैक्टीरियम के कारण होता है। करेक्ट आंसर is bacterium. ठीक है बच्चों। उनतालीसवां क्वेश्चन, पीलिया डैश का रोग है। किडनी का, लीवर का, पेंक्रियास का, डिओडिन का। Correct answer is liver. पीलिया लीवर में होने वाला रोग है। चालीसवां प्रश्न, एड्स वायरस में होता है एकल लड़ डी एन ए, युग्म लड़ डी एन ए, एकल लड़ आर एन ए, युग्म लड़ आर एन ए। इसमें होता है एकल लड़ आर एन ए। स्टूडेंट्स, अभी तक हमने इस वीडियो में चालीस क्वेश्चन तक डिस्कस कर लिए हैं। आगे भी वीडियो सीरीज़ है। इस वीडियो में अगला पार्ट पांचवा पार्ट रहेगा, जिसमें हम इकतालीसवें क्वेश्चन से लेकर पचास क्वेश्चन तक डिस्कस करेंगे। उससे भी अगला पार्ट है जिसमें हम इक्यावनवें क्वेश्चन से लेकर साठ क्वेश्चन तक डिस्कस करेंगे। इन सभी वीडियोस के लिंक के लिए आपको प्लेलिस्ट में जाना होगा। प्लेलिस्ट का लिंक आपको मेरी वीडियो के बिल्कुल लास्ट में बीस सेकंड तक दिया जाता है और इसका लिंक आपको मेरे यूट्यूब के चैनल पर भी मिल जाएगा प्लेलिस्ट की फॉर्म में। आप प्लीज़ वहाँ पे जा सकते हैं। आप प्लीज़ वहाँ पे जाइए और वहाँ से लिंक पे क्लिक करके आप बाकी की वीडियोस भी देख सकते हैं। बच्चों, आपको बता दें कि इस लेसन के अलावा भी हमने बहुत सी लेसन की वीडियो बनाई हुई हैं, एम सी क्यूज़ की तथा अदर स्टडी मटेरियल की, और बहुत सी वीडियो और भी बना रहे हैं, और आप उनके लिए भी मेरे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर क्लिक कर सकते हैं, चैनल पर जाकर देख सकते हैं। बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है, मेरे वीडियो बनाने का तरीका अच्छा लगता है, मेरी वीडियो के कंटेंट को पेश करने का तरीका अच्छा लगता है और आप चाहते हैं कि इन फ्यूचर भी आपके लिए मैं और वीडियोस बनाता रहूँ, then please इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मत भूलिए और आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। Thank you, have a nice day.